नमस्कार, Darsh News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। LokSabha Chunav से पहले बिहार की राजनीति में गजब की हलचल देखने के लिए मिल रही है। देखते ही देखते बिहार में सत्ता में परिवर्तन हो गया और फ्लोर टेस्ट के दिन से ही महागठबंधन में पूरी तरह से हड़कंप मच गया है। इसी क्रम में बीते मंगलवार को बिहार में खेल करने का दावा करने वाले पूर्व उप मुख्यमंत्री Tejashwi यादव के साथ महागठबंधन पर 15 दिनों में डबल अटैक हुआ। बिहार की सियासत का बड़ा फेरबदल देखने के लिए मिला, जिसके चर्चे अब भी सुर्खियों में है। मंगलवार को congress के दो विधायक सिद्धार्थ सौरभ और मुरारी गौतम के अलावा आरजेडी की विधायक संगीता देवी ने अपने पार्टी का साथ छोड़ दिया और एनडीए खेमे में ये सभी शामिल हो गए। ऐसे में एक तरफ जहां महागठबंधन को झटका लग रहा है, तो वहीं दूसरी ओर बिहार में एनडीए के लिए तीन लकी नंबर साबित हो रहा है। अब आप सभी सोच रहे होंगे कि यह कैसे, तो हम आपको विस्तार से बताते हैं। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री व विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Tejashwi यादव इन दिनों अपनी जनविश्वास यात्रा को लेकर विभिन्न जिलों का दौरा कर रहे हैं। उनकी यात्रा में समर्थकों की अपार भीड़ रात के दो बजे भी उमड़ जा रही है। तो ऐसे में एक तरफ जहां वह लोगों का विश्वास जीतने निकले हैं, तो वहीं दूसरी ओर उनके अपने ही उन्हें धोखा दे रहे हैं। एनडीए के लिए तीन लकी नंबर तो वहीं Tejashwi यादव के लिए अनलकी साबित हो रहा है। कुछ दिनों पहले के राजनीतिक स्थितियों पर नजर डालें तो 12 फरवरी को विधानसभा में फ्लोर टेस्ट हुआ। उस वक्त Tejashwi यादव सहित आरजेडी के कई नेताओं ने यह दावा किया था कि खेल होगा और सरकार गिर जाएगी। हालांकि खेल तो जरूर हुआ, लेकिन झटका Tejashwi यादव को लगा। उस दिन आरजेडी के तीन विधायकों ने पार्टी का दामन छोड़ दिया। इन तीन विधायकों में चेतन आनंद, नीलम देवी और प्रहलाद यादव थे। फ्लोर टेस्ट के दौरान ये सभी विधायक सत्ता पक्ष के खेमे में आकर बैठ गए थे। ये तो हो गई 12 फरवरी की बात, लेकिन बीते मंगलवार को भी जो कुछ हुआ वो कुछ ऐसा ही लग रहा था। महागठबंधन के तीन विधायकों ने अपनी पार्टी का साथ छोड़ दिया। उन तीन विधायकों में सिद्धार्थ सौरभ, मुरारी गौतम और संगीता देवी शामिल है।
वहीं इस टूट को लेकर कहा जा रहा कि congress के दो विधायक तो टूटे हैं, लेकिन इसकी चर्चा पहले से ही चल रही थी। विक्रम विधायक सिद्धार्थ सौरभ की नाराजगी पहले ही सामने आई थी। 28 जनवरी को पूर्णिया में rahul gandhi की न्याय यात्रा को लेकर विधायकों की बैठक हो रही थी, उसमें सिद्धार्थ सौरभ नहीं पहुंचे थे। इसके बाद congress को भनक लग गई थी और सभी 19 विधायकों को हैदराबाद जाने के लिए कहा गया था। इसमें भी बड़ी बात यह रही कि 16 विधायक तो हैदराबाद गए थे, लेकिन 3 विधायक नहीं पहुंचे थे और उनमें भी सिद्धार्थ सौरभ शामिल थे। हालांकि फ्लोर टेस्ट के दौरान सिद्धार्थ सौरभ ने अपना पाला नहीं बदला था, लेकिन अब उनका स्टैंड क्लियर सामने आ गया है। इधर राजनीतिक गलियारों की माने तो congress एक बड़ी टूट के कगार पर खड़ी है, ऐसी चर्चा पहले से ही हो रही थी। हालांकि bjp का मानना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की राष्ट्रवाद नीति और भाजपा के बढ़ते जनाधार को देखते हुए महागठबंधन के 3 विधायक भगवा के साथ आ गए। इधर विधायकों के द्वारा पार्टी छोड़ने को लेकर अब सवाल किए जा रहे हैं कि आखिर पार्टी से बगावत करने वाले विधायकों को यह कदम उठाने की जरूरत क्या पड़ गई, तो इसके जवाब में कई तरह की संभावनाएं जताई जा रही है। बता दें कि राजद की संगीता कुमारी कैमूर जिले की मोहनिया से विधायक हैं, जबकि सिद्धार्थ सौरभ पटना के विक्रम सीट से और मुरारी गौतम कैमूर के चेनारी सीट से विधायक हैं। अब इस खेला की असलियत तो बाद में पता चलेगा, लेकिन राजनीतिक गलियारों में इसका आधार प्रलोभन माना जा रहा है। इसके अलावे संभावनाएं जताई जा रही हैं कि उन्हें विधायकी नहीं जाने का आश्वासन मिला होगा या एमएलसी बनने का वादा किया होगा या फिर लोकसभा चुनाव लड़ने के आश्वासन मिले होंगे। इसके अलावा यह भी संभावना जताई जा रही है कि किसी सगे संबंधी को एमएलसी बनाने का भरोसा मिला होगा। खैर, क्या वजह रही यह स्पष्ट नहीं कहा जा सकता है, लेकिन इन दिनों महागठबंधन में हड़कंप पूरी तरह से देखा जा रहा है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।